यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ नमश्कार भागे चक्र में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ कीर्थी कंसल आज क्या है बाराय राश्यों के हाल ये आपको बता देते है मेश राशी की बात करते हैं आज का दिन ग्रिहस्त एवं दामपत्य जीवन के लिए बहुत उचित है ऐसा गनेश जी कहते हैं आर्थिक लाभ तथा प्रवास की संभावना रहेगी विचारों में उग्रता और अधिकार की भावना बढ़ेगी आपके कारे की प्रसुंशा भी आज की दिन हो सकती है आज थोड़ा सा वाद विवाद से टले वहन सुखा आज आपको मिलने वाला है विशब राशी की बात करते हैं आज का दिन शुब फलदाई है आपका शारिरिक एवं मानसिक स्वास्थे अच्छा रहने वाला है सारा दिन आप आनन्द और उल्लास में बिताएंगे दिन के सभी कारे योजना अनुसार संपन हो जाएंगे धन से संबंधित लाभ की संभावना रहेगी मिथुन राशी की बात करते हैं आप तन एवं मन की सफूर्ती का अनुभव आज के दिन करेंगे आज नया काम शुरू करने की योजना बनेगी मान हानी ना हो इसका थोड़ा ध्यान रखे संतान की भविश्य को लेकर चर्चा हो सकती है जीवन साथी के स्वास्ते की चिन्ता आज की दिन आपको हो सकती है और विध्यार्तियों के लिए बहुत अच्छा दिन है आज का करक राशी की बात करते हैं आपके लिए आज का दिन मिशृत फलदाई है आज आप में आनन दैवं सफूर्ति का अभाव रहेगा घर में जगड़े का वातावरन ना हो इसका ध्यान रखे स्वजनों के साथ मनमुटाव होने की आशंका है धन का व्याय हो सकता है क्रोध और वानी पर संयम रखे सिंग राशी की बात करते हैं आपका आज का दिन शुभ फलदाई है आरोग्य की दृष्ट्री से आज आपका स्वास्ते अच्छा रहेगा भाई भंदूओं के साथ समय आनन्द पुर्वक बीतेगा मित्रों और स्वाजनों के साथ भेट होगी और कारे सफलता से मित्र प्रसंद नहूंगी कला की अक्षेत्र में आपके विशे शुरूची रहेगी कन्या राशी की बात करते हैं आज का दिन आपके लिए शुब फल देने वाला है अपने मीठी वानी से किसी का भी दिल आप जीत सकते हैं आपके कारे सिध होने की काफी संभावना है परिवार में आनंद का वातावरन रहेगा परिजनों के साथ सुक पुर्वक समय बीतेगा चले तुला राशी का हाला जब को बता देते हैं कि आज का दिन उनका कैसा रहने वाला है आपका दिन आज का बड़ा सुब फल्दाई रहने वाला है शारिरीक एवम मांसिक स्वास्ते का खास ध्यान रखे स्रिजुनात्मक कारे आप कर सकते हैं विचार के द्रिड़ता से आप काम को अच्छी तरह से पूरा कर पाएंगे विच्छिक राशी की बात करते हैं बाचीत में किसी के साथ भ्रांती ना हो इसका ध्यान रखे शारेरिक कष्ट और मानसिक च्यंताओं से आप पारिशान हो सकते हैं आमोध प्रमोध के पीछे खर्च होने की आश्यंका है स्वजनों के साथ कल है होने का प्रसंग ना बने इसका ध्यान रखे धनुराशी की बात करते हैं आज का दिन आपके लिए लाबकारी है ग्रिहस्त जीवन का संपूर्ण आनंद आप ले सकेंगे मित्रों के साथ सुन्दर स्थल पर प्रवास का आयोजन होगा आए मेर विद्धी की योग है भोजन अच्छा मिल सकता है आज की दिन मकर राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है ये आपको बता देती हैं आज आपका दिन संघर शुमाय थोड़ा रहेगा व्यपार के लिए यात्रा करने से लाब होगा उच्छ अधिकारी प्रसन रहेंगे नौकरी में आज प्रमोशन होगी संतान की पढ़ाई के संबंध में आपको संतोष कानुभव होगा और ग्रिहस्त जीवन आनंद पुर्वक बीतेगा धन मान संब्मान मिलेगा चलिए कुम्भ राशी की बात करते हैं आपका दिन मिशृत फल्दाई होगा आपका स्वास्ते नरम गरम हो सकता है इस कारण कारे करने का उत्साह मंद हो सकता है अधिकारियों से संभल कर चलना हितकारी है आमोध प्रमोध घूमने फिरने के पीछे इधन का व्याय हो सकता ह मीन राशी की आज के आपको हाल बता देते हैं गणेश जी का कहना है कि आपका दिन मध्यम फल्दाई होगा अधिक परिश्रम वाले कारे अभी टाल दे आकस्मिक धनलाब की योग है व्यपारी वर्ग को पुरानी योगाही का धन मिल सकता है अधिक खर्च ना हो इसका ध्य जान रखेगा खर्च जाफ़ाउ झाल बता दो लेख़ा झाल दोगा है